Good morning students, good morning friends, कैसे हो सब? फ्रेंड्स, हम लोग Computer पढ़ रहे थे। Computer में हमने काफ़ी सारी चीज़ें आपको कवर करा दी थी, जैसे Computer के जनरेशन, Computer.Computer का जनरेशन आज टॉपिक है। Computer क्या है, Computer किसे कहते हैं, Computer पर आधारित बेस्ड क्वेश्चन है जो विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में आए थे। इसके अलावा Computer का उद्भव और विकास ये टॉपिक चल रहा था। Computer का उद्भव कैसे हुआ, किसने किया, कैसे Computer आया, विभिन्न प्रकार के जो Computer थे, कैसे कैलकुलेटर से लेकर के Computer तक ये सारे प्रोग्राम आए, तो ये सारे इन्वेंशन कैसे हुए, कौन इसको इन्वेंशन किया, ये सब चीज़ें हम आपको बता चुके हैं। तो आज हम चल रहे हैं Computer की पीढ़ियाँ। Computer की पीढ़ियाँ क्या होती हैं, Computer की पीढ़ियों में क्या-क्या परिवर्तन हुए, कैसे कैसे आज सुपर Computer तक आया, ये सब हम आज आपको विस्तार पूर्वक समझाएंगे, बताएंगे। इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। इसको पढ़ाने का मकसद क्या है पहले ये समझ लीजिए। इसको पढ़ाने का मेन पर्पज है Computer की पीढ़ियों से जो विभिन्न प्रकार के उसमें उपकरण थे, जिसके बेस्ड पर उसको विभाजित किया गया कि प्रथम पीढ़ी है, द्वितीय पीढ़ी है, तृतीय पीढ़ी है, चतुर्थ पीढ़ी है, पंचम पीढ़ी है या उसके आगे का रूप है। तो वहां से क्वेश्चन पुटअप होते हैं कि प्रथम पीढ़ी के Computer में कौन सा उपकरण यूज किया गया था, ये उपकरण कौन सी पीढ़ी में यूज हुआ, यहाँ से फैक्ट के रूप में प्रश्न उठते हैं। तो आइए हम लोग बिना किसी देरी के चलते हैं। जैसे यहाँ पर हमने लिखा है Computer की पीढ़ियां। फ्रेंड्स, Computer की पीढ़ियां क्या होती है आपको पता है, Computer की पीढ़ियां क्या है क्या नहीं है। जैसे Computer की पीढ़ियों में पहली पीढ़ी है प्रथम पीढ़ी। प्रथम पीढ़ी क्या होती है? Computer की प्रथम पीढ़ी, Computer की प्रथम पीढ़ी जो है वो 1942 से लेकर के 1955 के दौर तक थी Computer की प्रथम पीढ़ी। और इसके अलावा यहाँ पर हमने लिखा है हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, विशेषता, उदाहरण और उसमें जो विभिन्न प्रकार की शब्दावलियां हैं उसको हमने एनालिसिस के तौर पर रखा है। तो प्रथम पीढ़ी का जो Computer है उसका जो एरिया है अर्थात जो सन है वह 1942 से लेकर के 1955 तक है। और इसको जो है इसी आधार पर पूछा जाता है कि प्रथम प्रथम पीढ़ी के जो Computer हैं उसका उसका ईयर कब है। तो पहला पहला क्वेश्चन यही है, उसका ईयर 1942 से लेकर के 1955 तक है। हार्डवेयर सॉफ्टवेयर, आप Computer में दो चीजें जानते होंगे कि Computer का जो निर्माण होता है, एक जो उसके उपकरण होते हैं वो हार्डवेयर कहलाते हैं और जो Computer के अंदरूनी भागों में होते हैं वो सॉफ्टवेयर कहलाते हैं। सॉफ्टवेयर में Computer का जो इंजन वर्क करता है वो होता है और वो जो प्रोग्राम डाला जाता है उसको सुरक्षा के लिए हार्डवेयर का यूज किया जाता है। तो प्रथम पीढ़ी जो 1942 से 1955 तक थी उसमें जो हार्डवेयर प्रयोग किए गए वो थे निर्वात ट्यूब, पंच कार्ड, विद्युत यांत्रिक मशीन।
इतना यहीं से क्वेश्चन पुटअप होता है, आप लोग इसको याद रखिएगा कि निर्वात ट्यूब कौन सी पीढ़ी का कंप्यूटर के लिए जाना जाता है, प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर के लिए। आगे हम बता रहे हैं कि निर्वात ट्यूब क्या होता है। निर्वात ट्यूब पंच कार्ड विद्युत यांत्रिक मशीन, अर्थात प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में इन तीन प्रकार के हार्डवेयरों का यूज किया जाता था। इसके लिए सॉफ्टवेयर कौन से थे? मशीनी भाषा, असेंबली भाषा, स्टोर प्रोग्राम। अभी हम बता रहे हैं मशीनी भाषा क्या है। इसकी विशेषता क्या थी? सबसे बड़ी विशेषता इसकी थी कि यह बहुत बड़े आकार में होता था। एक कमरे के बराबर इसको रखा जाता था, जितना बड़ा कमरा होता था इतना बड़ा ये कंप्यूटर होता था। बड़े आकार के होने के कारण एक खर्चीला भी था, उसको उठाने ले जाने ले आने में दिक्कत थी, बार बार परिवर्तित नहीं हो सकता था। यह केवल वैज्ञानिक प्रयोग के लिए हो सकता था, अर्थात कि जैसे वैज्ञानिक एक कमरे में बैठ करके रिसर्च करते हैं वैसे ये प्रयोग हो सकता था। उदाहरण के लिए एनिएक, इडवैक, यूनिवैक, ये तीन जो कंप्यूटर हैं, ये तीन कंप्यूटर एनिएक, इडवैक, यूनिवैक, ये सब क्या हैं ये हम आपको बता चुके हैं। ये तीन प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर हैं। तो आइए हम एक एक शब्दावली पे देखते हैं। जैसे हमने यहां पर हार्डवेयर में निर्वात ट्यूब लिया है। निर्वात ट्यूब क्या होता है? बहुत सारे लोग फिजिक्स में ये चीजें पढ़ चुके होंगे। निर्वात क्या होता है? निर्वात का मतलब होता है एक ऐसा स्थान जहां पर वायु न हो, अर्थात <clears throat> वो स्थान जहां पर वायु रहित हो, वहां पर वायु का आवागमन कुछ न हो और वायु के साथ साथ ध्वनि का भी आवागमन न हो, तो ऐसे स्थान को हम क्या कहते हैं? ऐसे स्थान को निर्वात कहा जाता है। दिखाई दिया? ट्यूब का मतलब होता है नली। जैसे ये, ये उदाहरण है निर्वात ट्यूब का, वैक्यूम ट्यूब, वैक्यूम ट्यूब। अब यहां पर आप देखिए, ये वैक्यूम ट्यूब हमने बताया एक ऐसी नली, एक ऐसा स्थान, एक ऐसा बंद परिपथ जहां पर वायु न हो, वायु के साथ साथ ध्वनि का भी आगमन न हो। आप फिजिक्स में पढ़ चुके होंगे तरंग दैर्घ्य, ठीक है। ध्वनि के लिए कौन सा माध्यम होता है, ध्वनि किस माध्यम में चल सकता है, उसके लिए कौन सी तरंगें होती हैं, आप एक कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा। तो निर्वात का मतलब यही हुआ जहां पर कोई वायु ना हो, खाली स्थान हो, स्पेस ना हो, और निर्वात में सबसे बड़ी चीज होती है कि जो उसका दाब होता है वो वायुमंडलीय दाब से बहुत कम होता है, मान्यूट होता है। तो उसका प्रयोग प्रथम पीढ़ी के Computer के डिजाइन के लिए किया गया। तो यहाँ पर हमने लिखा गया है, लिखा है वायु तथा ध्वनि न हो और विद्युत धारा का प्रवाह, अर्थात एक ऐसे खाली स्थान में जहाँ पर वायु नहीं होती वहाँ पर विद्युत धारा का प्रवाह करके Computer को बनाया गया, उसे निर्वात ट्यूब कहते हैं। पंच कार्ड क्या होता है? पंच कार्ड जो होता है फ्रेंड्स, कठोर पन्नों से बना हुआ एक कार्ड होता है, ठीक है। जैसे हम बता दे रहे हैं, जैसे मान लीजिए कि ये पंच कार्ड का परिभाषा हम बता रहे हैं, ये है आपका पंच कार्ड, ठीक है। अब ये कठोर पन्ने हैं, इसमें ऐसे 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 छिद्र हैं, ठीक। अब इन कठोर पन्नों में यहाँ पर डेटा को डाला जाता है, ठीक है। जब डेटा को डालेंगे आप उन कठोर पन्नों के छिद्रों में, तो वहाँ पर एक बटन होता है, उस बटन को आप क्लिक करेंगे तो वह सारे डेटा को आपके द्वारा जो छिद्र में डाला गया है उसको स्टोर कर देता है, और उस डेटा को स्टोर करके आपको प्रेषित करके, अर्थात उसमें प्रोसेस करके नए डेटा को, नई जानकारी को एकत्र करके आप तक पहुंचाता है। उसको पढ़ने के लिए पंच कार्ड में कार्ड रीडर का प्रयोग करते हैं। कार्ड रीडर के द्वारा पंच कार्ड में क्या लिखा है क्या नहीं लिखा है उसको हम पढ़ते हैं। तो इस, ये हो गया आपका प्रथम पीढ़ी का Computer. अब यहाँ पर एक सॉफ्टवेयर है फ्रेंड्स, ये सारे सॉफ्टवेयर हैं। जब हम Computer के सॉफ्टवेयर पढ़ाने लगेंगे, यहाँ पर हम आपको हल्का सा इसका परिचय बताएँगे, लेकिन जब सॉफ्टवेयर हम एक अलग से पूरा चैप्टर है तो सॉफ्टवेयर वहाँ पर बहुत विस्तार पूर्वक पढ़ाएँगे। यहाँ पर हम आपको केवल बता रहे हैं कि कैसे Computer का उद्भव हुआ, विकास हुआ, प्रथम द्वितीय पीढ़ी, ये सब क्या है, Computer की टर्मिनोलॉजी, ताकि आप आगे की चीजों को समझ सकें। अब यहाँ पर मशीनी भाषा लिखा हुआ है। मशीनी भाषा बाइनरी सिस्टम होता है एक, जीरो एंड वन। Computer जो मशीनी भाषा का प्रयोग करता है फ्रेंड्स, वो बाइनरी सिस्टम पे प्रयोग करता है, द्विधारी अंक, और द्विधारी अंक जो होता है वो जीरो और वन होता है। Computer में आप कोई भी बटन करोगे या तो क्लिक करोगे या तो वो जीरो लेगा या तो वन लेगा। इसके सिवाय Computer कोई भी भाषा नहीं प्रयोग करता। सबसे बड़ी चीज ये आप जान लीजिए। और वो जीरो और एक किस रूप में लेता है, ये जब हम Computer की लैंग्वेज पढ़ाने लगेंगे तब वहाँ पर इसको विस्तार पूर्वक बताएँगे। Computer की भाषा ही जीरो वन में होती है। हम जो बोल रहे हैं अगर इसको कंप्यूटराइज्ड में प्रयोग करना है तो जीरो वन बोलेगा, ठीक है। इसी तरीके से असेंबली भाषा होती है, जावा प्रोग्रामिंग, बहुत सारी Computer की भाषाएँ होती है। अब तो नई नई भाषाएँ आ गई हैं, तो वो सब भाषा Computer के लैंग्वेज वाले चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे। इसको हमने बता दिया कि इसकी विशेषता क्या थी। अब हम द्वितीय पीढ़ी के Computer पे आते हैं फ्रेंड्स। द्वितीय पीढ़ी का जो Computer है उसका जो एरिया है वो 1955 से लेकर के 1964 तक है।
इसमें हार्डवेयर के लिए क्या यूज किया गया? ट्रांजिस्टर और चुंबकीय मेमोरी। ये जो जिस सॉफ्टवेयर का उपयोग करती थी वो उच्च स्तरीय भाषा, यानी मशीनी भाषा से उच्च स्तरीय भाषा पे हम लोग पहुंच चुके हैं, ठीक है। और वॉइस ऑपरेटिंग सिस्टम, ये सब कंप्यूटर लैंग्वेज में हम लोग पढ़ेंगे सॉफ्टवेयर में। अभी यहां पर केवल नाम देखिए, उच्च स्तरीय भाषा, ठीक है। यह क्या होता था? यह चूंकि विशेषता में यहां पर लिखा है बहुत बड़े आकार का, खर्चीला, तो बड़े आकार के कारण यह परिवर्तनशील नहीं होता था, मतलब इसको जल्दी से ले नहीं जा सकते थे, उठा नहीं सकते थे, भार में भी बहुत बड़ा होता था, खर्चीला था। उसमें सुधार करके क्या किया गया, इसको छोटा बनाया गया, अपेक्षाकृत छोटा बनाया गया, तीव्र बनाया गया, लेकिन यह खर्चीला ये भी था। वैज्ञानिक और व्यावसायिक उपयोग के लिए। अब वैज्ञानिक के साथ साथ पहले क्या था, केवल वैज्ञानिक उपयोग कर सकते थे, अब क्या है, वैज्ञानिक के साथ साथ व्यावसायिक उपयोग भी कर सकते थे इसका। व्यवसाय में बजट बनाने के लिए मुख्यतः काउंटिंग करने के लिए होता है। ट्रांजिस्टर किसे कहते हैं, ट्रांजिस्टर क्या होता है, हमने यहां पर डाल रखा है द्वितीय में, जो द्वितीय पीढ़ी के ट्रांजिस्टर हार्डवेयर थे वो ट्रांजिस्टर पे थे। ट्रांजिस्टर जो होता है एक अर्धचालक मशीन होती है, अर्धचालक युक्ति होती है ये अर्ध, जिसे मुख्यतः प्रवर्धक और इलेक्ट्रॉनिक स्विच के रूप में प्रयोग किया जाता है। प्रवर्धक क्या होता है, एम्पलीफायर, ठीक है। एक ऐसी इलेक्ट्रॉनिक युक्ति, एक ऐसी इलेक्ट्रॉनिक मशीन जिसका उपयोग किसके लिए किया जाता है, परिवर्धन के लिए, एम्पलीफायर के लिए और इलेक्ट्रॉनिक स्विच के रूप में प्रयोग किया जाता है। परिवर्धन क्या होता है, प्रवर्धक क्या होता है, परिवर्धन नहीं सॉरी, प्रवर्धक क्या होता है, एम्पलीफायर क्या होता है। एक ऐसा विद्युत संकेत जिसका मान बदलने के लिए किया जाता है, इसमें वोल्टेज होता है। विद्युत संकेत का मान प्रायः जब हम एम्पलीफायर लगा देते हैं अर्थात प्रवर्धक का यूज कर देते हैं, तो वैसे में प्रवर्धक जो है विद्युत संकेत के मान को बढ़ाने के लिए किया जाता है। अर्थात जब हमको प्रवर्धक का यूज करना होता है तो प्रायः लगभग हम विद्युत संकेतों को बढ़ाने के लिए उसका उपयोग करते हैं, अर्थात वोल्टेज को बढ़ा देते हैं, विद्युत धारा को बढ़ा देते हैं, इसी को कहते हैं एम्पलीफायर। और इलेक्ट्रॉनिक स्विच आप लोग जानते होंगे। तो इसमें जो है ये प्रयोग किया गया ट्रांजिस्टर, आप लोगों को समझ में आ गया। अब दूस, दूसरा जो है हार्डवेयर, चुंबकीय मेमोरी क्या होती है। चुंबकीय मेमोरी आजकल आप लोग देख रहे होंगे कि बहुत सारी मार्केट में मेमोरी आ रही है, फोन में मेमोरी आपके लगी है, चिप इतना बड़ा होता है, आठ जीबी से शुरू होता है, पहले टू जीबी का आता था, अब टू जीबी बंद कर दिया, टू जीबी के बाद अब एट जीबी आने लगा, एट जीबी भी अब मार्केट से प्रतिस्थापित हो गया, अब सीधे सोलह जीबी सोलह जीबी भी प्रतिस्थापित हो गया, अब बत्तीस जीबी की आने लगी है। अब आपको मार्केट में सोलह जीबी की चिप नहीं मिलती, बत्तीस जीबी, चौंसठ जीबी, एक सौ अट्ठाईस जीबी इस हिसाब से चिप मिलती है। तो ये तो मेमोरी कार्ड लगा होता है फोन में, जो बहुत बड़े मात्रा में डाटा को संग्रहित करता है और यह अपरिवर्तनशील होता है, अर्थात गैर वाष्पशील होता है। इसमें क्या होता है कि यह अस्थायी होता है, यह उड़ता नहीं है, अर्थात अगर डिलीट नहीं किया गया, मेमोरी खराब नहीं हुई, वायरस ने अटैक नहीं किया, तब तक यह आप में रहता है। तो इस हिसाब से मेमोरी का प्रयोग किया जाता है। जैसे चुंबकीय मेमोरी, अब चुंबकीय मेमोरी क्या होती है? चुंबकीय माध्यम पर डेटा का भंडारण, यह अस्थायी है। चुंबकीय माध्यम में बहुत सारे परिपथ होते हैं। हमने बताया कि यहाँ पर हम आपको परिचय से भी ज्यादा थोड़ा बता दे रहे हैं, ये सब विस्तार पूर्वक कंप्यूटर के हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर में हम लोग बहुत गहन अध्ययन से पढ़ेंगे। तो जो कंप्यूटर का चुंबकीय मेमोरी है, चुम-, वो चुंबकीय माध्यम से भंडारण करता है। और चुंबकीय माध्यम क्या होता है? चुंबकीय माध्यम बहुत सारा प्रोसेस होता है उसमें, उसके लिए हम लोग पढ़ेंगे हार्डवेयर में। तो वो चुंबकीय प्रोसेस जो है वह चुंबकीय भंडारण में डेटा को प्रोसेस, डेटा को अस्थायी रख देता है चुंबकीय माध्यम में, और वह इस तरह से अस्थायी रखता है कि डेटा अपरिवर्तनशील होता है, अर्थात जो चुंबकीय माध्यम में भंडारण किया गया डेटा है वह डिलीट नहीं होता। इसका सबसे बड़ा लाभ क्या है, एडवांटेज क्या है कि बहुत छोटी मात्रा में बहुत बड़े-बड़े डेटा का संकलन किया जाता है, ठीक है। और बड़े-बड़े डेटा का जो संकलन किया जाता है, इसके अलावा जो क्या कहते हैं, <clears throat> जैसे विद्युत चली गई या लाइट कट गई तो वहां पर क्या होगा, वो नष्ट नहीं होगा, ठीक है। पहले क्या था, अगर विद्युत चली गई या लाइट कट गई तो डेटा उड़ गया, सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही होती थी, तो पूरी मेहनत डांट चलेगी। लेकिन जब से मैग्नेटिक स्टोरेज आया, मैग्नेटिक, मैग्नेटिक डिस्क आया, लाइट कटने के बाद यह खत्म नहीं होता, या आप जिस रूप में रखे हैं उसी रूप में रहता है। यह बहुत बड़ा एडवांटेज हुआ, बहुत बड़ा आविष्कार हुआ। और यह कहाँ आया, द्वितीय पीढ़ी के कंप्यूटर में। आपको यही याद रखना है कि चुंबकीय मेमोरी कौन सी पीढ़ी में आया। इससे ज्यादा जो हम समझा रहे हैं उसका कोई मतलब नहीं है, वो आपके जानने के लिए पर्याप्त है, मेंस में लिखने के लिए पर्याप्त है। लेकिन जो प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछेगा कि चुंबकीय मेमोरी कौन सी पीढ़ी के कंप्यूटर में प्रयोग किया गया, तो आपको सीधा आंसर लगाना है द्वितीय पीढ़ी के कंप्यूटर में प्रयोग किया गया। उच्च स्तरीय भाषा, ये सब हम आपको बता चुके हैं। <clears throat> तृतीय पीढ़ी के Computer आए, थर्ड जनरेशन के Computer. थर्ड जनरेशन के Computer में इंटीग्रेटेड चिप आया। इंटीग्रेटेड चिप बहुत बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर्स है Computer में, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यह इतना इंपॉर्टेंट है कि आज के जितने भी आविष्कार हैं, इंटीग्रेटेड चिप आज की वर्तमान पीढ़ी की कंप्यूटरों की नींव है। अगर इंटीग्रेटेड चिप का आविष्कार न हुआ होता तो शायद Computer आज इतना अधिक उन्नतशील न बन पाता। तो इसमें इसका सन क्या है, सन जरूर याद रखिएगा, वही पूछेगा। 1964 से लेकर के 1975 तक तृतीय पीढ़ी का Computer रखा गया। इसमें क्या है, इंटीग्रेटेड चिप। इंटीग्रेटेड चिप क्या होता है, एक ऐसा लघु परिपथ होता है, ठीक है, जिसमें बहुत बड़ी मात्रा में या अर्धचालक कह लें, उसमें सारे अवयव को डाल दिया जाता है, ठीक है। यहां पर परिभाषा लिखी है, आप लोग नोट कर लीजिएगा। अर्धचालक पदार्थ के अंदर बना हुआ इलेक्ट्रॉनिक परिपथ, ठीक है। जैसा कि हमने बताया कि अर्धचालक पदार्थ होता है, अर्धचालक पदार्थ के अंदर जितने भी तरीके के उपकरण यूज करने के लिए प्रयोग किए जाते हैं, जितने भी उपकरण हमारी वो इंटीग्रेटेड चिप में Computer की आवश्यकता के लिए या डेटा को, डेटा की आवश्यकता के लिए उपकरण की जिन जिन उपकरणों की आवश्यकता होती है, अर्धचालक पदार्थ से बने हुए उपकरण के भीतर एक विशिष्ट प्रक्रिया के माध्यम से उसको सं, उसको क्या किया जाता है, जोड़ा जाता है, उसको भीतर निर्माण किया जाता है, ताकि वहां पर डेटा बहुत आराम से कंडक्टेड हो सके, स्टोरेज हो सके। और ये अर्धचालक पदार्थ बना किससे होता है, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट सिलिकॉन और जर्मेनियम से, ठीक है, सिलिकॉन और जर्मेनियम से याद रखिएगा। तो <clears throat> ये आपका परिभाषा है, ये परिभाषा आप लोग नोट्स बना लीजिएगा। अभी ये सब चीजें जो हम पढ़ा रहे हैं ये यहीं पर खत्म नहीं है, इसके आगे ये सब जो आज हमने पढ़ाया है, ये सब जो आज पढ़ा रहे हैं, अभी इन सब पे एक एक चैप्टर्स है। अभी तो Computer का जनरेशन चल रहा है, आगे जब Computer का जनरेशन खत्म हो जाएगा तो Computer का वर्गीकरण आएगा, उसके बाद Computer का सॉफ्टवेयर आएगा, Computer का भाषा आएगा, Computer की प्रणाली आएगी, Computer की कार्य पद्धति आएगी, Computer की टर्मिनोलॉजी आएगी। तो अभी आप लोग इस तरीके से मत घबराइएगा कि ये चीज इसी पे खत्म हो गई, ये सब बहुत बहुत विस्तार पूर्वक एक एक पॉइंट को वहां पे पढ़ाया जाएगा। ये सब केवल यहाँ पे आया है परिचय के लिए, जानने के लिए। तो इंटीग्रेटेड चिप हो गई, S S I and M S I, ये एक भाषा है, हार्डवेयर है, वहां पर हम लोग देखेंगे। चुंबकीय भंडारण क्षमता में वृद्धि, जो चुंबकीय स्टोरेज में थी, जैसे यहाँ पर चुंबकीय मेमोरी आया, परिवर्तन हुआ, पहले थोड़े में भंडारित कर सकते थे, बहुत और अधिक मात्रा में भंडारित करने लगे। उच्च स्तरीय भाषा का मानकीकरण होने लगा। यहाँ पर देखो मशीनी भाषा आई, मशीनी भाषा से यहाँ उच्च स्तरीय भाषा आने लगी, उच्च स्तरीय भाषा का मानकीकरण होने लगा। मानकीकरण का मतलब अब स्टैंडर्ड फॉर्म में उच्च हाई लैंग्वेज आने लगा। टाइम शेयरिंग ऑपरेटिंग सिस्टम आ गया। सबसे बड़ी चीज थी टाइम शेयरिंग ऑपरेटिंग सिस्टम। क्या होता है? एक्चुअल टाइम पे चीजों को प्रेषित करना, एक्चुअल टाइम पे चीजों को जानना, उसको कंडक्ट करना, उसको यूज करना, ठीक है। हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर की, तो <clears throat> हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर की अलग-अलग बिक्री की जाने लगी। और इसकी विशेषता क्या थी कि ये तीव्र तीव्र चलता था, अदर कंप्यूटरों से तीव्र चलता था, छोटा होता था, उपयोग में आसान होता था और इसकी <clears throat> जो सस्ता भी होता था अन्य कंप्यूटरों से। इसके उदाहरण क्या हैं? आईबीएम तीन सौ तीन सौ साठ और पीडीपी एट, ये कंप्यूटर के उदाहरण है। चौथी पीढ़ी का कंप्यूटर कब आया? 1975 से उन्नीस सौ नवासी तक आया। जो चौथी पीढ़ी के कंप्यूटर थे वो 1975 से उन्नीस सौ नवासी तक थे। इसमें कौन-कौन सा हार्डवेयर प्रयोग होने लगा? VLSI, microprocessor, PC, semiconductor memory, उच्च क्षमता वाले नेटवर्क, ये हार्डवेयर के प्रकार थे। इन हार्डवेयरों के द्वारा, इन हार्ड मतलब यही हार्डवेयर चौथी पीढ़ी में प्रयोग होते थे। अभी हम एक एक बताएंगे क्या है। सॉफ्टवेयर कौन सा यूज किया गया? पीसी के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम अलग आ गया। पीसी का मतलब होता है पर्सनल कंप्यूटर। ग्राफिकल यूजर आ गया, एक साथ कई कार्य करने की क्षमता वाला कंप्यूटर आ गया, यानी सॉफ्टवेयर आ गया। इंटरफेस आ गया, यूनिक्स आ गया, सी प्रोग्राम लैंग्वेज आ गया। अभी हमने आपको बताया कि प्रोग्रामिंग पर आप मत जाइएगा, प्रोग्रामिंग का मतलब भाषा को समझने के लिए कि भाषा बहुत जटिल है। आप ये देखिए, मशीनी भाषा, असेंबली भाषा, स्टार प्रोग्राम, फिर उच्च स्तरीय भाषा, फिर बैच ऑपरेटिंग सिस्टम, फिर शेयरिंग ऑपरेटिंग सिस्टम, फिर जा करके आया सी प्रोग्राम लैंग्वेज, यानी मशीनी भाषा से अब सी प्रोग्राम लैंग्वेज पे चीजें आ गई हैं। क्या हुआ? माइक्रो प्रोसेसर क्या है, हार्डवेयर क्या है। अभी हम आपको एक चीज बताए थे थोड़ी देर पहले कि ट्रांजिस्टर क्या होता है। ट्रांजिस्टर के बाद फिर ट्रांजिस्टर क्या है? एक अर्धचालक युक्ति होती है जिसे मुख्यतः प्रवर्धक और इलेक्ट्रॉनिक स्विच के रूप में प्रयोग किया जाता है, ठीक है। ऐसी अर्धचालक युक्ति जिसमें मुख्यतः जिसमें मुख्यतः प्रवर्धक और इलेक्ट्रॉनिक स्विच प्रयोग किया जाता है। ट्रांजिस्टर फ्रेंड्स अगर ना आया होता तो जाहिर सी बात है, अगर ट्रांजिस्टर, ये समझ लीजिए कि जो आधुनिक कंप्यूटर हैं इन सब की नींव जो है वो अर्धचालक है, जो ट्रांजिस्टर है। अगर ट्रांजिस्टर ना आया होता तो आज सुपर कंप्यूटर भी न बन पाता। ट्रांजिस्टर न्यू है, आगे महल के रूप में कंप्यूटर आ रहे हैं, तो ट्रांजिस्टर बहुत मजबूत नींव है। ट्रांजिस्टर का क्या काम था? इलेक्ट्रॉनिक युक्ति थी, अर्धचालक से बनी हुई थी और इसके अलावा उसमें सारे जो विशिष्ट उपकरण थे, पदार्थ थे, सब एक में सम्मिलित कर दिए गए। उससे उसका आकार छोटे छोटा होने लगा। फिर वही ट्रांजिस्टर जब कई सारे रूपों में जुड़ गया, बहुत अनेकों ट्रांजिस्टर आ गए, तो वही इंटीग्रेटेड चिप के रूप में आ गया, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अर्धचालक पदार्थ के अंदर बना हुआ इलेक्ट्रॉनिक पदार्थ। तो ट्रांजिस्टर का जो अपर रूप है यानी उच्चतम रूप है, इंटीग्रेटेड इंटीग्रेटेड चिप के रूप में है। ये अर्धचालक पदार्थ के अंतर्गत बना हुआ इलेक्ट्रॉनिक परिपथ होता है और वही इलेक्ट्रॉनिक चिप आकर के माइक्रो प्रोसेसर हो गया। कैसे हुआ? ऐसी डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक युक्ति जिसमें लाखों ट्रांजिस्टरों को एकीकृत परिपथ में प्रयोग किया जाता है। इसका उपयोग या इसका फायदा क्या है? हमने पहले बताया कि ट्रांजिस्टर से लेकर के माइक्रो प्रोसेसर तक एक प्रकार का विकास है। पहले ट्रांजिस्टर आया, ट्रांजिस्टर के बाद आईसी आई, इलेक्ट्रॉनिक परिपथ यानी इंटीग्रेटेड चिप, फिर आकर के माइक्रो प्रोसेसर। माइक्रो प्रोसेसर क्या है? वही कि कई सारे अनगिनत ट्रांजिस्टरों को एक ही में जोड़ दिया गया। इसका मतलब क्या हुआ? बहुत बड़े स्तर पर, बहुत बड़े स्तर पर जिसकी कोई गणना ही नहीं की जा सके, उतने बड़े स्तर पर सारे डेटा को एक में ही कन्वर्ट कर देना, एक जगह ही रख देना। उससे क्या होता है, आज आप देखते हैं इतने छोटे से ट्रांजिस्टर, इतने छोटे से चिप में विशालों करोड़ों अरबों डेटा आ जाते हैं। तो यही इसका फायदा था। तो आपको अब समझ में आ गया कि माइक्रो प्रोसेसर क्या है। डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक होती है जिसमें लाखों ट्रांजिस्टर एक परिपथ में जुड़े होते हैं। और ट्रांजिस्टर क्या है? जिसमें प्रवर्धक और इलेक्ट्रॉनिक स्विच के रूप में उपयोग किया जाता है। चिप क्या है? अर्धचालक पदार्थ के अंतर्गत बना हुआ इलेक्ट्रॉनिक परिपथ। तो टर्मिनोलॉजी पर विशेष ध्यान दीजिएगा। दूसरा है पीसी, पर्सनल Computer. वो जब हम आपको Computer का वर्गीकरण पढ़ाएंगे तो बताएंगे। सेमीकंडक्टर मेमोरी, सेमीकंडक्टर मेमोरी क्या होती है? डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक डेटा स्टोरेज होता है। आज के फॉर्म में जो डेटा का स्टोरेज किया जाता है वो डिजिटल फॉर्म में किया जाता है, ठीक है। तो डिजिटल डेटा स्टोरेज होता है, डिजिटल डेटा का स्टोर करता है। यहाँ पर जब हम Computer की मेमोरी पढ़ाने लगेंगे, प्राइमरी, सेकेंडरी, रैम, रोम, तो वहां पर बताएंगे। अभी यहाँ पर हल्की सी परिभाषा हमने बताया। फिर उच्च क्षमता वाले नेटवर्क आ गए। तो ये सब इनका उपयोग क्या है? पहली चीज कि सस्ता है, ठीक है, सस्ता है। जैसे जैसे विकास होता गया वैसे वैसे चीजें बहुत सस्ती आने लगी। सस्ता है, उच्च क्षमता का उपयोग किया है, आसान व्यावसायिक उत्पादन है, फिर व्यक्तिगत उपयोग है। इसका उदाहरण क्या है? आईबीएम पीसी एप्पल द्वितीय, यानी कि जो आज आप एप्पल एप्पल चिल्लाते हैं, एप्पल द्वितीय चतुर्थ पीढ़ी का ही है। कब आया था? 1975 से उन्नीस सौ नवासी के दौर में आ गया था।
अब हम पंचम पीढ़ी के कंप्यूटर पे चल रहे हैं जो उन्नीस सौ नवासी से अब तक है। इसमें कौन-कौन से हार्डवेयर यूज किए गए? यूएलएसआई, ऑप्टिकल, ऑप्टिकल डिस्क, कम जगह में अधिक भंडारण क्षमता, नोटबुक आ गए, कंप्यूटर, इंटरनेट, मल्टीमीडिया इत्यादि। अब तो छठी पीढ़ी भी आने लगी है, अभी आने वाली है। इसमें सॉफ्टवेयर क्या था? इंटरनेट तथा मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर, www.com, जो आप लोग खोजते हैं www.com, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका क्या है फुल फॉर्म क्या है? वर्ल्ड वाइड वेब। कहाँ पूछा था? मध्य प्रदेश पीसीएस में, यूपी पीसीएस में, यूपी लोअर में। बहुत बार, हर बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन है वर्ल्ड वाइड वेब। ठीक है, अब इसमें विशेषता क्या है? अति छोटे होते हैं, बहुत छोटे होते हैं, अति तीव्र होते हैं, पिछले कंप्यूटरों से बहुत तीव्र गति से चलते हैं, उपयोग में आसान होता है, प्लग और प्ले यहाँ की विशेषता है। <clears throat> आईबीएम नोटबुक होता है, पेंटियम पीसी, सुपर कंप्यूटर, ये इसके कंप्यूटर के उदाहरण है। सेमीकंडक्टर मेमोरी क्या होती है ये आपको हम बता चुके हैं। ऑप्टिकल डिस्क क्या है? ऑप्टिकल डिस्क होता है डेटा बाइनरी फॉर्म में स्टोर रहता है, बाइनरी फॉर्म जीरो और वन, ठीक है, तथा स्टोर करने के लिए लेजर बीम का प्रयोग होता है। आपने अब तो सीडी आना बंद हो गई, चिप आने लगी उसकी जगह। पहले थोड़े समय पहले चिप का उपयोग, सीडी आती थी, गोल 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 गोल, अभी भी बहुत अधिक यूज होता है, सीडी होती थी। जब आप उसको ऐसे सूर्य की रोशनी में देखते थे या नहीं भी देखते थे तो उसमें हरा लाल दुनिया भर का रंग दिखाई देता था। तो उसमें जो डेटा होता है ना, वो डेटा जो है लेजर बीम के रूप में संग्रहित होता है। उसको लेजर बीम का प्रयोग करके वहां पर डेटा को संग्रहित किया जाता है। और डेटा का संग्रहण किससे होता है? मशीनी भाषा, यानी जीरो और वन, ठीक है, तो <clears throat> बाइनरी फॉर्म में स्टोर होता है। तो ये पांचों पीढ़ियों का जो व्यापक विस्तार से हमने चर्चा किया, ये पांचों पीढ़ियां आपको जो याद करने के लिए है, हार्डवेयर, एरिया यानी सन और डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट का सॉफ्टवेयर, ये पूरा खत्म हुआ पांचों प्रकार के कंप्यूटर, पांचों पीढ़ी के। अब ये इसके बाद हम लेके चलेंगे आप लोगों को कंप्यूटर का वर्गीकरण, जैसे उद्देश्य और कार्य के आधार पर कंप्यूटर कितने प्रकार के होते हैं, विशेषता के आधार पर कंप्यूटर कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है, जैसे main frame computer, micro computer, mini computer, super computer, ये सब कंप्यूटर क्या हैं, इनकी विशेषता क्या है, वो एक एक हम लोग देखेंगे। तो इस हिसाब से आप लोग इसको, ये टर्मिनोलॉजी को याद रखिएगा, नोट्स बनाइए, और जहां भी आपको और भी जानकारी मिले अपने नोटबुक में नोट करते चलिएगा, ताकि टर्मिनोलॉजी अगर आपको समझ में आ गई तो सारी चीजें समझ में आ जाएंगी। तब तक के लिए फ्रेंड्स थैंक्स। आप लोग इसको देखिए और समझिए, जहां कोई भी परेशानी हो आप लोग उसको पूछिए। तब तक के लिए ए लॉट ऑफ थैंक्स, फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर पर।